तो दोस्तों, आज हम शुरू कर रहे हैं Riemann इंटीग्रल। और Riemann इंटीग्रल में हम सबसे पहले करेंगे इसकी जो इम्पोर्टेंट डेफिनेशंस है, मोस्ट इम्पोर्टेंट डेफिनेशंस जो एग्जाम में हर बार पूछी जाती है, इनमें से एक नंबर का क्वेश्चन जरूर बनता है, उसी को हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आता है नॉर्म या मेस कहते हैं इसको, of a partition P. Norm और mesh of a partition P. तो इसको कैसे करना है, इसको देखिए। तो इसको ऐसे करना होता है कि मैक्सिमम ऑफ the lengths, जो लंबाई होती है मैक्सिमम होती है उसकी lengths of the sub intervals of a partition P. जो पार्टीशन पी होता है, पार्टीशन पी के बारे में हम अलग से वीडियो बना के समझाएंगे आपको पार्टीशन पी क्या होता है। Is called the norm और mesh of the partition P and is denoted by, इसको इस तरह से रिप्रेजेंट किया जाता है पार्टीशन पी को। कैसे, दस पी, पी कैसे होता है, मैक्सिमम ऑफ ये डेल्टा आर और ए आर की वैल्यू जो होती है वन से एन तक जाती है, और ये जो डेल्टा आर होता है ये इंटरवल होता है। ये इंटरवल कितने कहाँ से कहाँ तक होता है, एक्स are से X R, X R minus one, ये वन से एन तक आर की वैल्यू हो गई। और उसके बाद आ जाती है अगली definition, refinement of a partition P. यहाँ पे लिखना भूल गया मैं, partition P, refinement of a partition P. तो इसको कैसे करते हैं डेफिनेशन को, let P be a partition of A B, ठीक है, पी के इसका पार्टीशन है ए बी का, तो then any partition जिसके ऊपर डैश लगा होगा ना P is called a refinement of P, P का रिफाइनमेंट कहलाएगा यदि पी की जो इसकी रिफाइनमेंट पी की वैल्यूज़ इसके अंदर लाइज करती है। इसको अ-, अलग वर्ड में लिख लिख सकते हैं हम, एवरी पॉइंट ऑफ पी, जो पॉइंट ऑफ पी है सारे के सारे is lie is a point of P dash, सारे के सारे पॉइंट्स पी डैश में होंगे और इसके अंदर और भी पॉइंट्स होंगे, some other points of A B in it, इसके अंदर अदर पॉइंट्स भी आएंगे, ठीक है।